महागठबंधन की रैली Rampur में अभी अभी खत्म हुई है। हमारे साथ Rampur के मतदाता हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि मायावती, अखिलेश यादव और Azam Khan के भाषण के बाद आखिरकार Rampur की स्थिति क्या है। Rampur में हमने देखा कि अखिलेश यादव ने कहा कि काफ़ी वायदे किए केंद्र सरकार ने, लेकिन कोई वायदा पूरा नहीं किया। और Azam Khan लगातार कह रहे थे कि बदला लेने की बात, किससे बदला लेना है, क्यों बदला लेना है?
बदला जब उन्होंने जनता से वायदा किया पंद्रह बीस लाख रुपए हर किसी के खाते में आएंगे, तरह तरह के और वायदे किए, कोई वायदा नहीं पूरा किया, उसका बदला बदला वो वोट से बदला कह रहे हैं कि वोट दीजिए गठबंधन को और उनको जो है पराजय का मुंह देखना पड़े।
बार बार ये कह रहे थे कि आ, मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरे परिवार के साथ अन्याय हुआ है। आप समाजवादी पार्टी का झंडा लिए हुए हैं, क्या Azam Khan के साथ यहाँ पे प्रशासन ने अन्याय किया है?
जी बिल्कुल किया है अन्याय। अन्याय जो किया है वो सामने से दिख रहा है, क्योंकि बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं उनको तो कोई मुद्दा चाहिए और किसी भी मुद्दे को लेकर वो किसी भी को किसी भी नेता को फंसा देते हैं, किसी भी पार्टी के नेता को फंसा देते हैं, क्योंकि उनको इसके अलावा कुछ काम नहीं है। उनको किसी की बात का एक मुद्दा चाहिए, चाहे वो मेरी बात हो, वो मेरी बात का भी मुद्दा पकड़ के चाहे तो मीडिया में फैला सकते हैं, क्योंकि उनको कुछ और काम है नहीं। शौचालय बनाए, जब आदमी के पेट में खाना नहीं होगा शौचालय कैसे जाएगा आदमी? रोजगार दो, रोटी दो, खाने कमाने का जरिया दो। क्या दिया आपने? दो, दो लाख दो करोड़ नौकरियों का वादा करके सिर्फ आपने वादे किए।
कल कल देखिए उनके समर्थक क्या कैसे छापा।
आप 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 बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता हैं। मायावती ने कहा कि इस बार जो महागठबंधन के लोग हैं जिनको वोट देना है, उनको सोच समझकर वोट देना है कि अगर कोई वोट मांगने आता है तो पिछले पाँच साल में क्या वायदा निभाया ये पूछे।
इन्होंने सर जो भी वायदे किए हैं वो झूठे वादे किए हैं। पहले बात तो इन्होंने किया था कि पंद्रह बीस लाख रुपए प्रत्येक वाते के प्रत्येक व्यक्ति के खाते में आएंगे। आज तक किसी भी गरीब व्यक्ति के खाते में कोई भी पैसा नहीं आया। दूसरी बात, नोटबंदी ने वो नोटबंदी में इन्होंने बोला कि काला धन वापस लेके आएंगे, लेकिन ज़्यादातर जो भी नुकसान हुआ, जो भी परेशानी आई, ओनली गरीब व्यक्ति को आई।
कल 24 साल के बाद, चूंकि आप भी बहुजन समाज पार्टी से हैं, आप समाजवादी पार्टी से हैं, 24 साल के बाद मायावती और मुलायम सिंह यादव एक मंच पे आए और महागठबंधन की रैली लगातार अलग अलग जगहों पे इसलिए हो रही है कि जो तमाम कार्यकर्ता हैं, बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता हैं, समाजवादी पार्टी के लोग हैं, राष्ट्रीय लोकदल के लोग हैं, वो एक दूसरे दल के प्रत्याशी को वोट दे सके। क्या आपको लगता है ये संभव हो पाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल संभव हो पाएगा। हमारे हाईकमान का ये ऑर्डर है, वो ऑर्डर हमें मानना पड़ेगा। रही बात बीजेपी की, तो बीजेपी ने इस देश के युवाओं के साथ कुछ नहीं किया है, सिर्फ खिलवाड़ किया है। और वो खिलवाड़ की वजह है इस बार लोकसभा चुनाव में बीजेपी को बहुत कड़ा मोड़ मतलब सामने देखना पड़ेगा। लोकसभा में, यूपी में, मैं तो चाहता हूं कि लोकसभा में यूपी का बीजेपी का एक भी खाता नहीं खुलेगा। सारे जो भी लोकसभा के प्रत्याशी होंगे वो महागठबंधन के होंगे। बस यही कहता हूं मैं।
बीएसपी को एक मैं आपसे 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 बात करूंगा। बीएसपी को कैडर बहुत बेस्ट माना जाता है कि कैडर, आपकी उम्र काफी कम है, आप क्या पढ़ाई करते हैं?
जी, हाँ सर, मैं आईटीआई का छात्र हूँ।
और साथ ही साथ आप बीएसपी के लिए भी काम करते हैं?
जी सर, बीएसपी का एक मैं सिपाही हूँ और मैं जितने भी मेरे देशवासी हैं, मैं सबसे यही कहना चाहूँगा कि वो सब बीएसपी को वोट दें, क्योंकि मोदी सरकार चोर है। मोदी सरकार ने पिछली बार राम मंदिर के ऊपर वोट मांगे थे, अब की बार भारत बचाओ के उसमें वोट मांग रही है।
आप लोग आप लोग खुद वोटर हैं या नहीं?
हाँ, हम हम वोटर हैं।
आप आप वोटर हैं?
जी जी।
हैं वोटर आप? आप पहली बार वोट देंगे इससे पहले दिया?
जी आप पहले दिया था प्रधानी में।
प्रधानी में दिया था।
हाँ।
और आप लोग, आप बताइए, आप वोटर हैं कहाँ?
हम वोटर हैं जी Rampur.
Rampur के? क्या Rampur में क्या माहौल है? आजम खान साहब बहुत गुस्से में हैं, क्यों उनके गुस्से की क्या वजह है?
Rampur में बहुत बढ़िया। नहीं गुस्से में नहीं है Azam Khan का नहीं है माहौल बिगाड़ने की कोशिश करी गई थी मगर माहौल बहुत बढ़िया हो गया है। अब इंशाअल्लाह कई लाख वोटों से जिता के लेकर आएंगे Azam Khan साहब को।
आप समाजवादी पार्टी के का झंडा लिए हुए हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पे समाजवादी पार्टी के साथ, समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर Azam Khan चुनाव लड़ रहे हैं और उन्होंने बार बार Azam Khan ने कहा कि मेरे साथ काफ़ी प्रशासन के द्वारा बदसलूकी की गई, मेरे साथ अन्याय किया गया और इसका हिसाब लेना है इस बार।
सर ऐसा है कि ये सरकार ने सवा सौ करोड़ की जनसंख्या को ठगा है, टॉयलेट के नाम पे, दस करोड़ नौकरियों के नाम पे, जीएसटी के नाम पे और अनेक तरीके से जो भी योजनाएं इन्होंने लागू करी थी, कोई योजनाएं इन्होंने पूरी नहीं दी हैं। और आली जनाब Azam Khan साहब का जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। ये जितना भी जन जनार्दन है ये सारी ही इसलिए मोहब्बत करती है Azam Khan साहब से कि Azam Khan साहब जो कहते हैं वो करते हैं।
Azam Khan से सब लोग मोहब्बत करते
और Azam Khan के साथ में बहुत ज़्यादती करी गई है कि यूनिवर्सिटी की दीवार तोड़ी गई है, कहीं कहीं परेशान करा गया है, तरीके तरीके से उनके साथ में जो है षड्यंत्र रच रहे हैं और उनको टॉर्चर करने की कोशिश कर रहे हैं, बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। खास
क्या इस बार जो भीड़ आई थी यहाँ पे वो भीड़ वोट में तब्दील हो पाएगी?
हैं। इंशाअल्लाह सब आजम Rampur से Azam Khan को बहुत लोग मोहब्बत करते हैं और पूरे ज़िले में Azam Khan से बहुत मोहब्बत करते हैं।
पाँच लाख वोटों से सर जीत रहे हैं, पाँच लाख वोटों से। बहुत अच्छी भीड़ है,
कुछ भी हो जाए हम Azam Khan को वोट देंगे और Azam Khan ही जीत के आएंगे।
बहुत अच्छी भीड़ है।
लेकिन हमने तो देखा एक बार कि Azam Khan ने विरोध किया jaya prada का, उस, उसके बाद भी jaya prada समाजवादी पार्टी सांसद बन गई थी।
कोई विरोध नहीं किया, नाम नहीं लिया है जया जी का, कोई नाम नहीं लिया
इस बार की, इस बार, इस बार की बात नहीं कह रहा हूँ, इस बार की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर jaya prada कैंडिडेट थी, Azam Khan साहब विरोध में थे, समाजवादी पार्टी में उस वक्त नहीं थे, विरोध करने के बाद भी jaya prada चुनाव जीती।
नहीं सर, जब, जब
सर। वो भी साजिश का शिकार हुआ है, वो भी साजिश का शिकार हुआ है, वरना Azam Khan के अलावा कोई यहाँ पे पर्चा भरना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इतना विकास उन्होंने किया है और देश के प्रधानमंत्री जी जो हैं वो ठग रहे हैं सिर्फ नौकरियों के नाम पे। दस करोड़ नौकरियों का नहीं पता, नौजवान भूखे मर रहे हैं, किसान भूखा मर रही है। सर कम से कम देश की स्थिति क्या है, दूसरी कंट्री रोबोट बना रही है, दूसरी कंट्री कहाँ से कहाँ पहुंची है, हमारे किस दिशा में लेके जाना चाहते हैं देश को सर?
हमारे सब आपस में बांटा जा रही है, एक दूसरे को हिंदू मुसलमान में बांटा जा रही है।
सर, सर मैं कहना, सर, सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि बीजेपी के लोग बोलते हैं कि हम नारा नहीं, नहीं, नहीं लगाते हैं, तो आज मैं आपके सामने नारा लगा रहा हूँ कि हर हर सच्चाई और हर घर सच्चाई।
सर जातिवाद तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए चुनाव।
और हम समाजवादी ये कहते हैं कि हम देंगे सच का साथ और झूठ से कहेंगे तेरा सत्यानाश।
यानी कि आपने देखा कि जो समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल की रैली Rampur में थी, Rampur में मायावती, अखिलेश यादव और Azam Khan के भाषण के बाद Rampur के मतदाताओं की क्या राय है, आखिरकार Azam Khan क्यों गुस्से में थे, क्यों बार बार बदले बदला लेने की बात कह रहे थे, इसके बारे में हमने बताया। कैमरा पर्सन दीपक शर्मा के साथ रमन कुमार, Rampur, news 24।